सुपर कॉप सीरीज के अंदर आज हम चर्चा करेंगे om prkash vyas से। om prkash vyas ह्यूमन राइट्स के अंदर एक बहुत बड़े अधिकारी हैं। इससे पहले आप सीबीआई के अंदर एक काफ़ी बड़े पुलिस अधिकारी थे और पुलिस के अंदर विभिन्न मुकदमों को सुलझाने के लिए और उत्कृष्ट सेवाओं के लिए आपको राष्ट्रपति पुरस्कार भी मिल चुका है। तो चलिए चर्चा करते हैं ओम प्रकाश जी से। ओम प्रकाश जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे चैनल पर।
धन्यवाद।
ओम प्रकाश जी, आप एक छोटे से कस्बे से आपने एक बहुत बड़ी पद तक आपने ये जो यात्रा की, तो और आपको कई बार उत्कृष्ट सेवाओं के लिए पुरस्कार राष्ट्रपति पदक भी मिला है, तो ऐसे कौन से आपने केस सलटाए या ऐसी कौन सी जांचें की, कुन मुकदमों की कि आपको ये पदक तक आप पहुंच पाए?
राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में मुझे आयोग के द्वारा कई महत्वपूर्ण केसों में जांच के लिए नेतृत्व करने का मुझे अवसर प्राप्त हुआ। राजस्थान के यदि मैं केस केसों की यदि मैं बात करूं तो प्रमुख केस जो है वो शिवानी जाडेजा, जो तेजाब कांड जिसमें पूरा राजस्थान काफ़ी हिला हुआ था एक तरह से, क्योंकि अपनी तरह का वो पहला केस था, उसकी मुझे जांच करने का आदेश प्राप्त हुआ था माननीय आयोग से। इसके अलावा दौसा का बस्सी का जो एक केस था एलिस गर्ग का, उसके मैंने जांच की। धौलपुर का गीता शर्मा केस था, उसकी मैंने जांच की। और उसके अलावा कई तरह के हिरासत में मृत्यु के जो मामले थे उनकी मैंने जांच की। पिछले वर्ष बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के लिए मुझे झुंझुनू ज़िले में माननीय आयोग के द्वारा भेजा गया। इसके अतिरिक्त माननीय कैलाश सत्यार्थी जी जो जिनको अभी नोबेल प्राइज़ मिला विगत वर्षों में, उनका एक केस था गोंडा सर्कस का, उस केस में जांच का नेतृत्व मुझे करने का अवसर प्राप्त हुआ। सलवा जुडूम छत्तीसगढ़ का बहुत ही चैलेंजिंग केस था, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय के आदेश से मानवाधिकार आयोग को कहा गया कि आप इसकी निष्पक्ष रूप से जांच करवाएं। उस टीम का मैं एक हिस्सा था, उसकी हमने जांच की। और देश के विभिन्न भागों के अंदर अलग-अलग तरह के केसेज जो हैं उनकी जांच करने का मिला। हरियाणा के अंदर हमारे एक परिवादी चौधरी भजन लाल जो मुख्यमंत्री रहे हैं, बूटा सिंह जी जो मंत्री रहे हैं, उनके परिवाद के ऊपर भी मुझे जांच करने का अवसर मिला। तो सैकड़ों केस हैं इस तरीके के कि जिनके अंदर मुझे जांच करने का अवसर प्राप्त हुआ। माननीय आयोग ने हमारी जांच के निष्कर्ष के आधार के ऊपर पीड़ितों को न्याय प्रदान किया।
ओम प्रकाश जी, एक बात बताइए कि आपने जितने भी जो केस सॉल्व किए हैं, ये इनमें बहुत से केस जो है ना बिल्कुल हाई प्रोफाइल थे, तो ऐसे हाई प्रोफाइल केस सुलझाते समय आपके ऊपर कोई राजनीतिक दबाव या इस तरह से आपने कभी कोई महसूस किया या इस तरह की परिस्थितियाँ बनती है?
देखिए, मानव अधिकार आयोग की छवि एक निष्पक्ष संस्था की है।
और आज विश्व के जितने मानव अधिकार आयोग विभिन्न देशों के अंदर बने हुए हैं, उन सभी मानव अधिकार आयोगों के अंदर भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का स्थान जो है वो उत्कृष्ट मानवाधिकार आयोगों में आता है। तो जब आप ऐसी संस्था के साथ जुड़ते हैं और उस इस संस्था के जो मुखिया होते हैं वो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रह चुके, उस पद पर आसीन रह चुके व्यक्ति जो हैं वो इसके मुखिया होते हैं। तो इतनी प्रतिष्ठित संस्था के अंदर बाहर के किसी भी तरह के दबाव की कोई संभावना नहीं रहती। इस आयोग की सबसे बड़ी खूबी ये है कि यहाँ उन्हीं ऑफिसर्स को लिया जाता है जिनका बेदाग सेवाकाल रहा हो। तो मुझे अपने पूरे सेवाकाल में कभी ऐसा नहीं लगा कि मुझे किसी ने अप्रोच भी किया हो किसी भी केस की जांच के सिलसिले में। और दूसरी बात यह है कि हमारी जो अप्रोच जो रहती है वो विक्टिम ओरिएंटेड रहती है, और मैंने अपनी जांच में विक्टिम की जगह, पीड़ित की जगह अपने आप को स्वयं को रख करके फिर उस हिसाब से मैंने जांच प्रारंभ की है और मुझे पूर्ण संतुष्ट संतुष्टि है, मैं संतोष है मुझे इस चीज़ का कि मैं अपने कार्य को सफलतापूर्वक अंजाम दे पाया।
ओम प्रकाश जी, आपने मेरे गांव के अंदर भी एक जांच की थी। अक्सर क्या होता है कि राजस्थान के अंदर बहुत सी ऐसी जगह होती है जहाँ पे दलितों को घोड़े से उतार देने की खबरें अक्सर छपती रहती है। उनके पीछे कई कारण हो सकते हैं। ऐसा ही एक कई वर्ष पहले, अब एग्जैक्टली मैं सन तो आपको नहीं बता पाऊँगा, तो मुझे आज ही पता लगा कि वो जांच आपने की थी। हमारे गांव भगतपुरा के अंदर एक दलित दूल्हे को घोड़ी पर उतारने का एक आरोप लगा था और ख़ासकर वो राजपूत कम्युनिटी पर लगा था और वो मामला भी आपके मानवाधिकार आयोग तक पहुंचा था। तो उसको आपने कैसे सॉल्व किया?
देखिए, उस केस में जो सच जो सामने आया वो कुछ उस, इस तरह से हुआ कि लोग सोच रहे थे कि टीम जो है वो सर्किट हाउस में बैठ कर के जांच करेगी, तो उनको ये अंदाज़ा नहीं था कि वो ग्राउंड पे आकर के बात करेंगी। तो जो जितने लोग थे जिनको हमसे मिलना था वो पहुंच गए सर्किट हाउस, और हम जब आए तो हमें मिली सिर्फ महिलाएं। अब चूंकि महिलाएं उस पूरे वाकये की चश्मदीद गवाह थी जिन्होंने उस सारे चीज़ों को विटनेस किया, तो महिलाओं से हमने बातचीत की और महिलाओं से बातचीत करने के बाद में हमको प्रथम दृष्टया हमको ये पता चला कि इस केस में क्या और किस तरह से घटनाक्रम हुआ होगा या हुआ है। तो उसके बाद में जब हमारे पास में लोगों के बयान हुए तो हम उनको इतना बताने की स्थिति में थे कि यहाँ तक तो आप ठीक बोल रहे हैं और यहाँ आपके घर की महिलाओं ने ही इस चीज़ के बारे में उन्होंने कहा कि तथ्य ऐसे नहीं थे।
तो मैं पूरा श्रेय भगवतपुरा की गांव की महिलाओं को, जिसमें दलित वर्ग भी शामिल है और दूसरे वर्ग भी, समाज के जो दूसरे वर्ग हैं वो भी शामिल हैं, और उससे हम लोग अपना एक निष्कर्ष निकाल पाए और हमने अपनी रिपोर्ट माननीय आयोग के सम्मुख।
मतलब महिलाओं ने बिल्कुल जो सच सच था वो बताया, कोई भी मतलब बनावटी बातें नहीं की, जबकि पुरुष जो है वो एक दूसरे पे आरोप लगाते रहे।
देखिए, कई तरह के कारण होते हैं, मैं उन कारणों में जाना नहीं चाहता, क्योंकि हमारा काम ये होता है कि आप इस चीज़ की आपको जांच करनी है, ये तथ्य हैं जिन तथ्यों के ऊपर आपको अपनी जांच केंद्रित करनी है और सामने आपकी जांच में क्या तथ्य निकल करके आ रहे हैं, तो वो तथ्य हमारे सामने अच्छी तरह निकल करके आए और सौहार्दपूर्ण वातावरण में और सद्भाव के साथ में वो जांच पूरी हुई, सभी की संतुष्टि के हिसाब से, सभी वर्ग संतुष्ट थे उससे।
व्यास जी, आपने एक पुस्तक भी लिखी है, तो वो पुस्तक किस संबंध में आपने लिखी है और उसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, ये बताएंगे ज़रा।
देखिए, बंधुआ मजदूरी में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की अहम भूमिका है। सर्वोच्च न्यायालय ने जो bonded labour system abolition act है, बंधुआ मजदूर उन्मूलन जो अधिनियम जो कानून है, उसके मॉनिटरिंग की जो जिम्मेदारी है वो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को दी हुई है। तो एक तरह से सर्वोच्च न्यायालय ने आपको मैंडेट दिया है इस पूरे एक्ट के लिए। 1976 में ये एक्ट बना और ये एक ऐसा एक्ट है अपने आप में, इतना ज़बरदस्त सोशल वेलफेयर लेजिस्लेशन है कि जिसके अंदर भारत की संसद ने एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स के ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी कि बंधुआ मजदूरी के उन्मूलन के लिए। तो इसमें ये अकेला एकमात्र ऐसा एक्ट है कि जिसके अंदर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को, यानी कलेक्टर या एडीएम या एसडीएम जो कलेक्टर के अधीनस्थ अधिकारी हैं डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के, उनको फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पावर दिए कि जिसमें वो तीन साल तक की सज़ा और जुर्माना दोनों कर सकते हैं। इसमें समरी ट्रायल का पावर है, इतना ज़बरदस्त उनके ऊपर विश्वास रखा गया। मानव अधिकार आयोग में सबसे ज़्यादा काम बंधुआ मजदूरी के इस क्षेत्र के अंदर जो मैंने देखा वो जस्टिस बीसी पटेल जो दिल्ली उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रहे हैं, जस्टिस श्री दरमार मुरुगेसन वो भी दिल्ली उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रहे हैं, उनके अधीनस्थ मुझे सीधे काम करने का अवसर प्राप्त हुआ। और ये दोनों जज बहुत कमिटेड जज थे इस सामाजिक बुराई को इस देश से ख़त्म करने के लिए। तो काम करते समय हमको ये लगा कि समरी ट्रायल के तो पावर दिए गए हैं, लेकिन समरी ट्रायल का प्रोसीजर ही नहीं लिखा गया अभी तक। तो उस प्रोसीजर के नहीं लिखने से जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स हैं उनके सामने समरी ट्रायल कंडक्ट करने के लिए सबसे बड़ी समस्या आ रही थी और उसमें कन्विक्शन नहीं हो रहे थे, सज़ा नहीं दे पा रहे थे वो। तो विचार विमर्श के बाद में मैंने जस्टिस दरमार मुरुगेसन के निर्देशन में मैंने एक पुस्तक लिखी और मुझे गर्व है इस चीज़ का कि उस पुस्तक का प्रकाशन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने करवाया और इस पुस्तक में जितने एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स हैं उनको ये पता रहेगा कि कौन से कानून इसके साथ और लगेंगे, क्या उसकी विधि होगी, प्रक्रिया क्या होगी और किस तरह से आप पूरे उस मामले को आप निपटा सकते हैं। जो एकेडमिक फील्ड के जो विद्यार्थी लोग हैं उनको इस विषय के बारे में जानकारी मिलेगी, जो लेबर डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स हैं उनको अपने क्या उनके कार्य हैं उसका पता चलेगा, जो एनजीओ है, सिविल सोसाइटी है, उनको ये कैसे पता चलेगा कि अमुक मजदूर बंधुआ मजदूर है या नहीं है। तो जितने इसमें स्टेक होल्डर्स हैं, जो भागीदार हैं जितने, सारे के सारे उन सब के ज्ञानवर्धन के लिए ये पुस्तक हम लोगों ने लिखी। क्योंकि आजकल बंधुआ मजदूरी की समस्या इतनी ज़्यादा हो गई है क्योंकि इसके रूप विभिन्न हो गए। पहले सर्वोच्च न्यायालय के सामने बंधुआ मजदूरी ईंट भट्टे या पत्थर की खदानों तक सीमित था, लेकिन इस भूमंडलीकरण के दौर में, ग्लोबलाइजेशन के दौर में इतनी विभिन्न तरह के इसके रूप हो गए कि आप कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ में देख लीजिए, मॉल्स में देख लीजिए। हम लोग पूरे देश के अंदर विभिन्न प्रांतों का दौरा करते हैं और हम लोग ट्रेनिंग देते हैं ऑफिसर्स को। तो मैं दक्षिण भारत के एक शहर में वहाँ के जिला मजिस्ट्रेट के पास बैठ कर के बात कर रहा था। उन्होंने मुझे कहा कि मैं खुद बंधुआ मजदूर रह चुका हूँ, क्योंकि वो एक कॉल सेंटर के अंदर काम करते थे आईएएस बनने से पहले, और उनके जितने डॉक्यूमेंट्स थे और थे वो सारे के सारे रख लिए गए। कहते मैं अपना नौकरी तक चेंज नहीं कर पाता था, मैं अपने वेजेज के लिए लड़ नहीं पाता था उनसे, क्योंकि मेरे डॉक्यूमेंट्स उनके पास में थे। तो मैं मजबूर था उनके द्वारा दिए गए तनख्वाह के अंदर काम करने के लिए और उन परिस्थितियों में काम करने के लिए। तो बंधुआ मजदूर के आजकल विभिन्न रूप हो गए हैं, विभिन्न आयाम हो गए हैं। ये समस्या ख़त्म होने के बजाय ये बढ़ती जा रही है। तो इस समस्या को रोकने के लिए हमने सोचा कि जागरूकता पैदा करने के लिए ये पुस्तक एक बहुत अच्छा टूल साबित होगी, इसलिए हमने इस पुस्तक को लिखा।
व्यास जी, एक सवाल और आपसे, आप मानवाधिकार आयोग के अंदर हैं और आपको काफ़ी अनुभव है। अक्सर देश के अंदर जो नक्सलवाद की समस्या है या आतंकवादियों के जो स्लीपिंग सेल होती है इनको बचाने वाली, वो मानवाधिकारों आयोग मानवाधिकारों की आड़ में उनका बचाव करती है। तो इस तरह के जब मांगे आपके सामने आती है या मुद्दे सामने आते हैं तो उनको आप किस नज़र से देखते हैं?
देखिए, जैसा कि मैंने आपको कहा कि इस संस्था के मुखिया वो होते हैं जो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रह चुके होते हैं, और जो माननीय सदस्य होते हैं उनका या तो सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं वो, या उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होते हैं, या प्रतिष्ठित व्यक्ति होते हैं, वो ऐसी हस्तियां होती हैं जिनका मानव अधिकार के क्षेत्र के अंदर उनको महारत हासिल होती है। तो जब कोई भी परिवाद उनके सामने आता है तो उस परिवाद का संज्ञान लेते समय और उसके ऊपर तत्पश्चात विचार करने के समय जो तथ्य आते हैं उसी के अनुसार उस पर कार्रवाई होती है। किसी भी गलत व्यक्ति के लिए मानव अधिकार आयोग नहीं है। मानव अधिकार आयोग मानव अधिकारों की रक्षा के लिए, उसके संरक्षण के लिए है। और इस तरह का उदाहरण जैसा आप बता रहे हैं, ऐसा आपके सामने कोई आया भी नहीं होगा कि जिसमें इस तरह की कोई भ्रांति को पुष्टि मिलती हो।
तो आप थे om prkash vyas, आप मानवाधिकार आयोग के अंदर बड़े अधिकारी हैं और आपने कई बड़े-बड़े ऐसे केस सॉल्व किए हैं और उनकी जांच की है जिसके अंदर हाई प्रोफाइल लोग शामिल थे और केस भी काफ़ी हाई प्रोफाइल रहे हैं। हम फिर इसी तरह की शख्सियत से आपका परिचय करवाएंगे। जब तक जुड़े रहे हमारे चैनल Gyan Darpan, शौर्य गर्जना और सीकर टाइम्स के साथ। धन्यवाद।